क्या आपको रात में नीन दाने में परेशानी होती है? क्या आपने किताब में बताई गई सभी तरकीवे आजमाई है, लेकिन कुछ भी काम नहीं करता है? अच्छा, क्या आपने पीनियल ग्लैंड मेडिटेशन के बारे में सुना है, जिसे स्लिप है, कहा गया है? इसमें शरीर के बाकी हिस्सों को भीचते हुए नाक से पांच धीमी, गहरी सांसे ले और छोड़ने से पहले प्रत्ते को यथा संभव लंबे समय तक रोके रखना शामिल है पीनियल ग्रंथी, जो मस्तिश्ट के मध्य में स्थित होती है. मेलाटोनिन का उत्पादन और स्राव करके नीन को विनियमित करने में भूमी का निभाती है. एक हार्मोन जो सरकेडियन ले को विनियमित करने में मदद करता है. हाला कि यह सुझाव देने के लिए कोई मौजूदा सबूत नहीं है कि पीनियल ग्रंथी ध्यान मेलाटोनिन के स्तर को बढ़ा सकता है. यह सांस लेने की तक्नीक मेलाटोनिन के स्तर को बढ़ाने के लिए गहरी सांस लेने और विश्राम को जोडती है जिससे नीन्द की अध्ययन में पाया गया की ध्यान और माइन्फुलनेस कारेक्रम से नींद में सुधार हुआ, ठकान कम हुई और वृद्वयसकों में अवसात कम हुआ. हमारी सांस को धीमा करना नींद में देखी जाने वाली गहरी धीमी सांस लेने के पैटर्न की नकल करता है जो हमारे शरीर को आराम की स्थिती में बदलने का संकेत देता है यह तक्नीक हमारे शरीर को नींद के लिए तयार करने में मदद करती है अगली बार जब आपको नींद ना आएं तो यह स्लिप हैक आजमाएं